नजर तुम बिन मचलती है, मोहब्बत हाथ मलती है, चला आ मेरे परवाने, वफा की शम्मा जलती है। इन लाइनों की तरह ही रोशन हुई अभिनेत्री साधना। अगर चंचल शोक हसीना साधना की बात करें तो सबसे पहले जहन में याद आती है उनकी प्यारी सी मुस्कान और उनका यूनिक स्टाइल। साधना हमेशा से ही अपने फैंस के लिए एक स्टाइल आइकॉन रही हैं। साधना की वजह से ही आज भी फेमस है sadhana cut, जिसे आज की एक्ट्रेस भी कॉपी करती नजर आती हैं। साधना का पूरा नाम sadhana shivdasani है, लेकिन प्यार से सब उन्हें साधना ही बुलाते थे। उनके हेयर स्टाइल को लड़कियां आज भी कॉपी करती हैं। उनके हेयर स्टाइल के पीछे छिपी है एक बेहतरीन कहानी। दरअसल साधना ने जब फिल्मों में काम तलाशना शुरू किया तो उन्हें कई बार उनके बड़े माथे की वजह से निर्देशकों ने काम देने से मना कर दिया, लेकिन उन्हें क्या पता था कि उनका माथा ही एक दिन उनकी पहचान बन जाएगा। साधना कभी हार नहीं मानती थी, इसलिए वो रोज तमाम फिल्म स्टूडियो के चक्कर लगाया करती थी ताकि कभी तो भगवान उन पर मेहरबान हो और किसी निर्देशक की नज़र उन पर पड़े। साधना के पिता भी उन्हें इसके लिए रोका नहीं करते थे। वे वो भी वो भी अपनी बेटी की मदद किया करते थे, क्योंकि उन्हें ये बात अच्छे से मालूम थी कि साधना को एक्टिंग का काफ़ी शौक है। बस उनका यही संघर्ष उनके काम आ गया। उन्हें फिल्म चार सौ बीस के गाने मुड़ मुड़ के ना देख मुड़ मुड़ के में ग्रुप डांसर में शामिल कर लिया गया। वैसे तो साधना को ये डर हमेशा सताया करता था कि कहीं वो जूनियर आर्टिस्ट बनकर ही ना रह जाए, लेकिन कहते हैं ना कि भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। कुछ ऐसा ही चमत्कार हुआ साधना के साथ भी। साधना को शुरू से ही एक्टिंग का शौक था, इसलिए वो अपने कॉलेज में भी एक्टिंग किया करती थी। उनका संघर्ष तब खत्म हुआ जब कॉलेज में एक नाटक के दौरान उन्हें एक सिंधी फिल्म मेकर ने स्पॉट किया। भारत की पहली सिंधी फिल्म अबाना में शैला रामानी की छोटी बहन के लिए कास्ट किया गया। इस फिल्म में काम करने के लिए साधना को मात्र एक रुपए की टोकन मनी मिली थी। साधना ने हार नहीं मानी और वह लगातार फिल्म स्टूडियो के चक्कर काटती रही। एक फिल्म मैगजीन में जब साधना की तस्वीर छपी, उनकी ये तस्वीर उनके लिए मील का पत्थर साबित हुई। उनकी इस तस्वीर पर फिल्म निर्देशक शशाधर मुखर्जी की नज़र पड़ी।
बस यही वो पल था जब साधना की किस्मत चमक गई। साधना का माथा बड़ा था, इसलिए उन्हें जब फिल्म मेकर शशाधर मुखर्जी ने अपने फिल्म में काम दिया तो उन्होंने साधना को हेयर स्टाइल बदलने के लिए कहा। उन्होंने कहा कि हेयर स्टाइल ऐसी होनी चाहिए जो उनका बड़ा माथा छुपा दे। तब साधना के हेयर स्टाइलिस्ट ने उनको उनकी कमजोरी छिपाने के लिए नई हेयर स्टाइल दी। तब वो हेयर स्टाइल उनका यू एस पी यानी खूबी बन गई। उस हेयर कट का नाम ही साधना हेयर स्टाइल रख दिया गया। आज भी कई अभिनेत्रियां उनके यूनिक हेयर स्टाइल को कॉपी करती हैं। अविभाजित भारत में जन्मी सात साल की साधना अपने पूरे परिवार के साथ कराची से मुंबई आ गई थी। वो परिवार के साथ सायन के एक बैरक में रहने लगी थी। फिल्म लव इन शिमला, परख, असली नकली, Hum dono, एक मुसाफिर एक हसीना और ना जाने कितने ही सुपरहिट फिल्में देकर साधना जमीन से आसमान तक पहुंच गई और बन गई उस समय की टॉप स्टार। साधना उस समय की सबसे ज्यादा फीस लेने वाली हीरोइन में से एक थी। साधना की एक्टिंग के अलावा उनका यूनिक हेयर कट ही उनका यू एस पी बन गया। साधना ने कई ट्रेंड का चलन शुरू किया। सबसे ज्यादा पसंद किया जाने वाला sadhana cut और इसके अलावा साधना ने चूड़ीदार सलवार का फैशन ट्रेंड भी सेट किया। साधना उन हीरोइनों में से एक हैं जिन्हें आज भी लोग अपना स्टाइल आइकॉन मानते हैं। प्रियंका, कटरीना, जैकलिन, अनुष्का और ना जाने कितने ही एक्ट्रेसेस हैं जिन्होंने sadhana cut कराया है। sadhana shivdasani और आफ्ताब शिवदासानी को लेकर अक्सर ये सवाल उठाया जाता है कि क्या वाकई में साधना और आफ्ताब का कोई रिलेशन है, तो इसका जवाब है हाँ। हरि शिवदासानी जो अभिनेत्री बबीता के पिता हैं, वे दरअसल में साधना के पिता के भाई हैं, यानी कि साधना के चाचा। उस तरह से एक्टर आफ्ताब साधना के चाचा के पोते हैं। साधना को फिल्म लव इन शिमला के दौरान ही निर्देशक रामकृष्ण नैयर से प्यार हो गया था। उन दोनों की उम्र में लगभग छह साल का अंतर था। उस समय साधना की उम्र सोलह साल की थी, जबकि आर के नैयर बाईस साल के रहे होंगे। साधना के परिवार वाले इन दोनों के रिश्ते से बिल्कुल खुश नहीं थे, इसलिए साधना ने फिल्म निर्देशक और एक्टर राज कपूर की मदद से परिवार के खिलाफ जाकर शादी कर ली थी।